हेलो दोस्तों, मैं हूं Filmi Girl, हाजिर हूं आप सबके लिए एक और वीडियो लेकर। I hope कि मेरा ये वीडियो आप सब लोगों को ज़रूर पसंद आएगा। तो दोस्तों, आज के वीडियो में हम एस आर के की फिल्म JAWAN के बारे में बात करने वाले हैं, जिसका PratikBorade ने नेगेटिव रिव्यू दिया है। ये बातें तो बहुत अच्छी अच्छी करते हैं, लेकिन इनकी बातें किसी को अच्छी नहीं लगती हैं। PratikBorade JAWAN movie के पीछे तो बहुत पहले से ही पड़े थे और इसीलिए JAWAN मूवी का नेगेटिव रिव्यू भी दिए हैं। इनका कहना है कि JAWAN फिल्म बिल्कुल भी अच्छी नहीं है और वो हमारे समाज में प्रोपेगेंडा फैला रही है और भी बहुत सारी चीज़ें समाज से रिलेटेड उन्होंने JAWAN फिल्म के लिए बोला है, जबकि हम सबको बहुत अच्छे से पता है कि JAWAN फिल्म बहुत अच्छी है और ये हमारे समाज के लिए एक बहुत खूबसूरत मैसेज भी देती है। JAWAN फिल्म सिर्फ एक फिल्म नहीं है, बल्कि ये हमारे समाज में हो रहे भ्रष्टाचार, राजनीति जो किया जा रहा है, गरीबों पर अत्याचार, किसान का जो लोन माफ़ नहीं किया जाता और कोई अमीर है तो उसका लोन माफ़ कर दिया जाता है, वो सारी चीज़ें इस फिल्म में दिखाई गई हैं। और यही सब चीज़ PratikBorade से बर्दाश्त नहीं हो रहा है, क्योंकि उनको तो पता है कि जो समाज में हो रहा है वही सब दिखाया गया और इसलिए वो JAWAN फिल्म को गलत बोले हैं और उसका नेगेटिव रिव्यू भी दिए हैं। अच्छा, आपने एक चीज़ और नोटिस किया है, PratikBorade के वीडियो का जो टाइटल है, वीडियो का टाइटल है JAWAN मूवी का रिव्यू और समथिंग इनके वीडियो का लेंथ तेईस मिनट या फिर छब्बीस मिनट का रहा होगा, लेकिन इन्होंने इस वीडियो में पाँच मिनट का भी JAWAN मूवी का रिव्यू नहीं किया है। वीडियो में दुनिया भर की बातें बोली है, राजनीति की है, उद्योगपतियों के बारे में, फैक्ट्री के बारे में, कंपनी के बारे में, जैसा JAWAN फिल्म में दिखाया था कि एस आर के ने पचास फैक्ट्रियां बंद करवा दी है, तो उसको वो ये लेकर नेगेटिव बातें बोल रहे हैं वीडियो में। और इनके पूरे वीडियो में सिर्फ एक ही वर्ड सुनने को मिलेगा, problematic theme, problematic theme, problematic theme, बस इसके अलावा कुछ भी नहीं। पूरे वीडियो में तीन मिनट का भी JAWAN मूवी का रिव्यू नहीं किया है। बातें तो इतनी लंबी चौड़ी बोले हैं कि अगर एक एक वर्ड देखा जाए तो उसका बहुत बड़ा बड़ा मतलब निकलता है, लेकिन उन्होंने बस ऐसे ही JAWAN मूवी का नेगेटिव रिव्यू देकर उसके बारे में गलत बोलकर अपने वीडियो का लेंथ लंबा चौड़ा कर लिया है। लेकिन एक चीज़ ये नहीं समझ में आ रही है कि JAWAN मूवी के लिए इतना ज़्यादा बोल गए, आखिर इतनी नफरत क्यों एस आर के की फिल्म से, बताओ भाई। और तो और मैंने इनके वीडियो में कई बार नोटिस किया है, उन्होंने ये बोला है कि किसी नेता की स्क्रिप्ट उठाकर एटली ने JAWAN मूवी बनाई है। मैं आपको बता देती हूँ, एटली बहुत ही अच्छे डायरेक्टर है और वो बहुत अच्छी अच्छी फिल्में बनाते हैं। वो किसी नेता की स्क्रिप्ट उठाकर कोई मूवी बिल्कुल भी नहीं बनाएंगे, क्योंकि उनको नीड ही नहीं है। उनके पास बहुत सारे स्क्रिप्ट पड़ी हैं जो नेता के स्क्रिप्ट से भी बेटर होती हैं। और तो और उनका ये भी कहना है कि लोगों को ब्लैकमेल किया गया है और मजबूर किया गया है थिएटर तक आने के लिए। मतलब कि भाई जनता बेवकूफ़ है क्या, उसे नहीं पता है कि उसे कौन सी फिल्में देखनी चाहिए और कौन सी फिल्में नहीं देखनी चाहिए? इसका मतलब तो ये भी है कि एटली ने आपको भी मजबूर किया होगा जो आप JAWAN फिल्में देखने गए और आकर वहाँ से नेगेटिव रिव्यू दे रहे हैं, उसके बारे में उल्टी सीधी बातें कर रहे हैं, है ना। इसका मतलब तो साफ-साफ यही निकलता है कि आपको भी मजबूर किया गया है फिल्म देखने के लिए।
मतलब कि कुछ भी बोल दे रहे हैं। ये लोग ना दुनिया की सारी फिल्मों का पॉजिटिव रिव्यू देंगे, उसके बारे में अच्छा बोलेंगे, लेकिन बॉलीवुड के लिए इनके मुंह से एक भी वर्ड अच्छा निकल ही नहीं सकता है। ये लोग बगैर हाथ पैर सर की फिल्म बता देंगे और फिर सब लोग लग जाएंगे लॉजिक ढूंढने, और जब लॉजिक नहीं मिलेगा तो उसके बारे में नेगेटिव बातें बोलना शुरू कर देंगे। गदर टू में भी तो लॉजिक नहीं था, लेकिन उसके बारे में आपने पॉजिटिव बातें बोला, उसका पॉजिटिव रिव्यू भी दिया था। तो फिर JAWAN फिल्म के साथ ऐसा क्यों कर रहे हैं आप? ऐसा क्यों लग रहा है कि बॉलीवुड की फिल्मों को दो तरह से देखते हैं? और फिर JAWAN फिल्म के बारे में एक से बढ़कर एक शब्द भी प्रयोग किए जा रहे हैं। फिल्म को प्रोपेगेंडा बताया जा रहा है और प्रॉब्लमेटिक थीम बताई जा रही है। मुझे तो ऐसा क्यों लग रहा है कि ये सारी प्रॉब्लमेटिक थीम PratikBorade के वीडियो में ही है। तभी तो अपना मानसिक संतुलन खो बैठे हैं और ऐसी हरकतें कर रहे हैं। JAWAN की सक्सेस इनसे देखी नहीं जा रही है। ये लोग कुछ कर नहीं सकते हैं, सिर्फ अपने वीडियो में फिल्म को लेकर हेट फैलाएंगे और उसके बारे में गलत गलत बातें बोलेंगे और सिर्फ अपना वो भड़ास निकाल रहे हैं। और जो फिल्म को प्रोपेगेंडा बता रहे हैं, भाई साहब प्रोपेगेंडा तो आप खुद फैला रहे हैं एस आर के के लिए, उनकी फिल्म JAWAN के लिए। JAWAN फिल्म में पचास फैक्ट्रियां बंद ज़रूर की गई थी, लेकिन वो सारी फैक्ट्रियां गलत चीज़ों की थी, अच्छी चीज़ों की फैक्ट्रियां नहीं बंद की हैं, जिसका टॉपिक उठाकर आप वीडियो में लंबा चौड़ा भाषण दिए हैं। और कुछ वोट वोट के बारे में भी बातचीत ये किए हैं वीडियो में, जैसा कि JAWAN फिल्म के लास्ट में दिखाया था जब एस आर के सभी को बोल रहे थे कि अगर आप किसी को वोट दे रहे हैं तो आप सही इंसान को चुनिए, आप सही इंसान को वोट दीजिए और आपका जानने का पूरा हक है कि वो इंसान आपके लिए क्या कर सकता है। तो इसको भी लेकर इन्होंने कुछ नेगेटिव बातें बोली थी। तो मैं आपको बता देती हूँ कि अगर कोई वोट दे रहा है तो उसका जानने का पूरा हक है कि जब मैं सामने वाले को वोट दे रहा हूँ तो मेरे लिए क्या कर सकता है, मेरे लिए वो अच्छा काम करेगा या नहीं। हम ऐसे ही किसी को वोट नहीं दे सकते। तो ये एक अच्छी बात है जिसे हम सब लोगों को सीखनी चाहिए कि हम जिसे भी वोट दें उससे पहले हम ये जान लें कि वो इंसान हम लोग के लिए करेगा क्या। तो आप उसके लिए भी ऐसे नेगेटिव बातें ना बोलिए। दोस्तों आप बस इतना समझ लीजिए कि PratikBorade JAWAN movie review के आड़ में सिर्फ और सिर्फ अपना भड़ास निकाले हैं और तो और एस आर के और उनकी फिल्म JAWAN के लिए हेट फैला रहे हैं। बाकी छब्बीस मिनट के इस वीडियो में PratikBorade ने कहीं पे भी JAWAN मूवी का रिव्यू नहीं किया है, सिर्फ और सिर्फ हेट फैला रहे हैं। तो दोस्तों PratikBorade के इस वीडियो और उनके बारे में आपका क्या कहना है जल्दी जल्दी कमेंट करके बताइए। और अगर मेरा ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.